स्टुडेंट्स कैसे हैं आप लोग मैं अंकिता सेंगी लर्णिंग भी दुर्गेश में आपका स्वागत करते हूँ स्टुडेंट्स आज मैं आप लोगों के सामने एक नई टॉपिक लेके आई हूँ जो कि आपके exam के point of view से बहुत ही important है ठीक है तो friends हमारा आज का topic है cell जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग कोशिका बोलते हैं ठीक है हमारा आज का topic क्या है cell कोशिका ठीक है तो हम सबसे पहले आपको बता देते हैं कि कोसिका होती क्या है ठीक है और कोसिका की जो इस्टड़ी है कोसिका का जो अध्यान है वो हम बिग्यान की किस साखा में करते हैं तो आप सबसे पहले लिखेंगे कि कोशिका का अध्यान, हम लोग साइटो लौजी के अंतरगत करते हैं, किसके अंतरगत साइटो लौजी? तो आप से question पूछा जाएगा कि कोशिका का अध्यान विज्ञान के किस साखा के अंतरगत करते हैं तो आप बताएंगे कि साइटोलाजी के अंतरगत करते हैं ठीक है उसके बाद होता क्या है कोशिका और कोशिका की खोच किसने की थी तो सबसे पहले आप इसके definition ही एक line में लिख लेंगे Cell is the structural and functional unit of life ठीक है Cell is the structural and functional unit of life कोशिका प्रतेख जिवधारी की हिंदी में लिखेंगे कोशिका प्रतेख जिवधारी की कोशिका प्रतेख जिवधारी की आधार भूत आधार भूत संरचनात्मक वा क्रियात्मक इकाई है संरचनात्मक वा क्रियात्मक इकाई है ठीक है सेल is the basic structural and functional unit of life sorry one word Cell is the basic structural and functional unit of life कोशिका क्या है वो प्रतेक जिवधारी की आधार बुथ संदशनात्मक वक्रियात्मक की काई है मिन्स हमारे बॉडी का जो सबसे छोटा पार्ट होगा ठीक है हमारे बॉडी का जो सबसे छोटा पार्ट होगा वो क्या होगा? Cell, कोशिका और उसी एक कोशिका से हमारी पूरी बॉडी का फार्मेशन हुआ है ठीक है तो अब कोशिका को संदशनात्मक वक्रियात्मक की काई क्यों कहा जाता है यह अभी हम आपको आगी की क्लास में बताते हैं ठीक है? तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कोशिका की खोज किसने की है ठीक है? एक और main point इसमें लिखिएगा कि कोशिका में सारे टर्म आपको clear होंगे कि कोशिका को संदशनात्मक वक्रियात्मक की काई क्यों कहते हैं ठीक है? पहले note कर लिजे कोशिका में स्वतह जनन की छमता पाई जाती है इसके बाद आप लिखेंगे Discovery of Cell Discovery of Cell Means कोशिका की खोज कोशिका की खोज तो सरप्रथम कोशिका की खोज कौन किया था? तो सरप्रथम कोशिका की खोज Robert Hook ने Robert Hook कौन किया था सरप्रथम कोशिका की खोज? तो सर्व प्रतम कोशिका की खोज Robert Hook किये थे, कम किये थे? 1665 में किये थे ठीक है, तो आप नोट कर लेंगे कि सर्व प्रतम कोशिका की खोज Robert Hook द्वारा 1665 में की गई थी और इन्होंने किसमें की थी? तो इन्होंने कॉर्क में कौर्क में इन्होंने कोशिका की खोच की थी और इन्होंने जिस कोशिका की खोच की थी वो कैसी कोशिका थी निर्जीव कोशिका थी ठीक है, कार्क का मतलब आप लोग पेणों की छाल के बारे में जानते होंगे जो कि ऐसे आप उखारते हैं तुरंट उखर जाता है वो क्या है नन लिविंग पार्ट आप प्लांट वो प्लांट का एक ऐसा भाग है जिसमें की लाइफ नहीं है नन लिविंग है निर्जिव है ठीक है उसी को इन्हों ने लिया था उसी को रॉबर्ट हुग ने लेके अंडर माइक्रोइस्कोप अपने माइक्रोइस्कोप से जब उसका अबजर्वेशन किया तो उनको उनमें कोछ इस टाइप के मदुमक्खी के छत्ते के जैसी सनरचना दिखाई दी और इस प्रतेक इसके हर एक पार्ट को उन्होंने क्या कहा सेल कहा को सिखा कि इसका एक जो ये सबसे छोटा भाग है जिससे के मिलके ये सारा पूरा पार्ट बना हुआ है तो ये जो छोटा पार्ट है इसी को इन्होंने क्या कहा था सेल कहा था तो आप से कोश्चन अगर आता है कि सरवर्परतम कोछिका की खोच किसने की थी और कब की थी तो आप बताएंगे कि राबर्ट हूक ने 1655 में Cheryl कैसे कोशिका की खोच निर्जिव कोशिका की खोच अग नहीं बताएंगे तो आप लिखेंगे कि सर्प्रथम जीवित कोशिका की खोज कि हमें लिख देते हैं सर्प्रथम जीवित जीवित सर्व प्रथम जीवित तथा मुक्त स्वतांत्र ठीक है जीवित तथा मुक्त कोशिका की खोज कोशिका की खोज लिवेन हॉक के द्वारा की गए थी किसके द्वारा लिवेन हॉक ठीक है तो निर्जीव कोशिका की खोज किस ने किया है राबर्ट हॉक ने और सजीव कोशिका की खोज किस ने किया है वो लिवेन हॉक ने और सर्व प्रथम कोशिका की खोज कौन किया है तो वहाँ पे भी आप बताएंगे राबर्ट हॉक ठीक है इतनी बाते clear है ठीक है अब हम लोग आगे देखते हैं कोशिका के आधार पर ठीक है तो आप heading डालेंगे कि कोशिका के आधार पर जिव जो है वो दू प्रकार के होते हैं कोशिका के आधार पर ठीक है लिखेंगे जिव कोशिका के आधार पर जिव heading डालेंगे फिर लिखेंगे कि कोशिका के आधार पर जिव जो है वो दो प्रकार के होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं ठीक है फर्स्ट को हम बोलेंगे एक कोस की जिव एक कोस की जिव ठीक है और सेकेंड को बोलेंगे बहु कोस की जिव ठीक है एक कोस की जिव को बोलते हैं Unicellular Organism Unicellular Organism बहु कोस की जीव को बोलते हैं Multicellular Multicellular Organisms ठीक है? अब यह एक कोस की जीव और बहु कोस की जीव होते क्या है? तो जो एक कोस की जीव ऐसे जीव लिखेंगे आप ऐसे जीव जिनका सारीरिक निर्मार केवल एक कोस का से होता है ठीक है? आप लिखेंगे ऐसे जीव जिनके बोडी का निर्मार सिर्फ एक कोस का से होता है जिनमें की सिर्फ सिंगल सेल पाई जाती है ठीक है? ऐसे जीव जिनके सरीर का निर्मार जिनके बोडी का निर्मार सिंगल सेल से होता है एक कोसिका से होता है जिनमें सिर्फ सिंगल सेल पाई जाती है ऐसे जिवों को क्या बोलते हैं एक कोस की ठीक है ये जिवों है पूरे जिवों है सभी functions को perform करते हैं लेकिन इनकी body का जो निर्मार हुआ है वो सिर्फ एक सिल से हुआ है, एक कोसिका से हुआ है, ठीक है, तो ऐसे जिवों को क्या बोला जाता है Unicellular Oregon निजम, एक कोस की जिव, ठीक है, क्लिर है, देखे, एक कोस की जिव जो होते हैं, इनमें एक्जामपल आप लिखेंगे एक्जामपल, तो सभी लोग जानते होंगे, बचपन से सब लोग पढ़ते हैं, अमीबा, पेरामीसियम, यूगलीना, ठहिक है? कुछ बैक्टीरिया, सभी बैक्टीरिया नहीं देखे, कुछ बैक्टीरिया, ठहिक है? कुछ एलगी वो सभी किस कंडिशन में आते हैं एक कोस की जीव की कटेगरी में आते हैं ठीक है जिस भी जीव का निर्मार सिर्फ एक कोसिका से होता है ठीक है जिन जीवों का निर्मार निर्मार नहीं जिन जीवों में सिर्फ एक कोसिका होता तो निर्मार तो सभी जीवों का एक कोसिका से ही होता है वही कोसिका डिवाइड होते होते डेर सारी कोसिकाओं में Convert हो जाती है और एक जियू का निर्मार हो जाता है ठीक है लेकिन ऐसे जिव। जिनके पूरी बोड़ी में चाए जिस स्टेज में वो हो वो सिर्फ सिंगल सेल ही पाई जाए, number of सेल बढ़े न, सेलों की कोशिकाओं की संख्या बढ़े न, उनको क्या बोलते हैं, unicellular organisms, एक कोश की जिव, उसके बाद बहु कोश की जिव, तो ऐसे जिव, ऐसे जिव, जिनमें की धेर सारे सेल पाई जाते हैं, ठीक है, ऐसे जिव, जिनमें एक से अधिक सेल पाई जाते हैं, उनको क्या बोलते हैं, बहु कोश की जिव, तो आप लिखेंगे ऐसे जिव जिनमें एक से अधिक एक से अधिक कोश का पाई जाती है ठीक है बहु कोभ और डि उजिव कहलाते हैं ठीक है तो अब extrem plagio आप किसी को भी दे सकते हैं ऐसे जिवन को तो आप बहुत करई जानते हैं पहला example आप human का ही दे दीजिए मान लो किस category में आता है भाभ कोभ कषकी की category में आता है ठीक है उसके बाद जितने भी एनिमल्स हैं, जो भी जानवर्स हैं, किस कटेगरी में आते हैं बहुकोस की, जो प्लांट हैं, जितने भी पौधे हैं, किस कटेगरी में आते हैं, बहुकोस की कटेगरी में आते हैं, जो बहुकोस की जी होते हैं, उनके सरीर का जो निर्माड होता है, वो सिंगल से से होता है लेकिन उनके सरीर में एक से अधिक सेल पाई जाती है वही सेल डिवाइड होती है विभाजित होती है और धेर सारी सेल में धेर सारी कोशिकाओं में कनवर्ट हो जाती है ठीक है कैसे डिविजन होता है क्या होता है यह आगी की क्लास में देखेंगे ठीक तो यहाँ पे एक कोस्की जीव और बहु कोस्की जीव आपका क्लियर हो गया होते हैं अब हम आपको कोसिका से रिलेटेट कुछ इंपॉर्टेंट टर्म बता देते हैं जो की पूछा जाता है एक्जाम में वैसे ही कोस्चन पूछे जाते हैं ठीक है तो सबसे पहले आप लिखिएगा सबसे छोटी कोसिका क्या लिखेंगे आप सबसे छोटी कोसिका तो सबसे छोटी कोसिका कौन सी है आप लिखेंगे माईको प्लाज्मा गैली सेप्टिकम ये की है इतना बड़ा नाम है माईको प्लाज्मा गैली सेप्टिकम उसके बाद सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका कौन से होगी? सुतुर मुर्ग का अंडा, सुतुर मुर्ग का अंडा, ठीक है? उसके बाद, next question, मानव सरीर में, मानव सरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका. आप लिखेंगे ओवम, अंडारू, ठीक है? उसके बाद, मानव सरीर में, मानव सरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका. मानव सरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका है, सेरी बेलम की, सेरी बेलम की, ग्रेनियूल कोशिका, ठीक है? सेरी बेलम की, ग्रेनियूल कोशिका, ठीक है? उसके बाद, एक टर्म और, मानव सरीर में, मानव सरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका, ठीक है? तो मानव सरीर में सबसे पाई जाने वाली सबसे लंबी कोशिका कौन सी हो जाएगी? नियूरॉन, ठीक है? ये कोशिका से रिलेटेट फाइब टर्म्स हैं, सबसे छोटी कोशिका, माइको प्लाज्मा गैलिसेप्टिकम, सबसे बड़ी कोशिका, सुतुर मुर्ग का अंडा, ठीक है? मानों सरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी कोशिका है, ठीक है? अब आगे देखते हैं, सेल थेओरी, कोशिका सिध्धान्त, ये भी कोशिका का सिध्धान्त किस ने दिया था? ठीक है तो आप लिखेंगे कोशिका सिद्धांथ कोशिका सिद्धांथ Question आता है कोशिका सिद्धांथ Cell Theory किसके द्वारा दी गई है तो Cell Theory जो है उसको देने वाले है Sliden Sliden and Swan ठीक है कोशिका सिद्धांथ कौन दिया है तो कोशिका सिद्धांत दिये है स्लाइडेन तथा स्वान ठीक है कब दिये है 1839 में जिसमें एक लोग क्या थे बॉटनिस्ट थे और दूसरे लोग क्या थे जू लोजिस्ट थे तो स्लाइडेन जो है वो वनस्पती सास्त्री थे मतलब बॉटेनिस्ट थे ठीक है बॉटेनिस्ट मतलब जो पेड़ पौधों का अध्यान करने वाले होते हैं पीछे की क्लास में आपको बताया ही है और स्वान जो है वो जुलोजिस्ट थे ठीक है means जिव जन्तूओं का अध्यान करने वाले थे ये जो है वो पेड़ फौदों का अध्यान करने वाले थे दोनों लोगों ने स्टड़ी करके कोसिका का सिध्धान्त दिया और बताया कि कोसिका क्या होती है कैसे होती है ठीक है तो जो सेल थियोरी में कोसिका के बारे में कहा गया है उससे related कुछ टर्म आप नोड करेंगे प्रतेक जीव इन्होंने कहा कि प्रतेक जीव एक कोस्किय या बहु कोस्किय होते हैं एक कोस्किय या बहु कोस्किय होते हैं ठीक है प्रतेक जीव कैसे होंगे जो भी जीव है जितने भी living beings हैं वो या तो unicellular होंगे या तो multicellular होंगे ठीक है प्रतेक कोशिका का निर्मार इन्होंने कहा कि प्रतेक कोशिका का निर्मार प्रतेक कोशिका का निर्मार पहले से उपस्थित कोशिका से होता है प्रतेक जीव एक कोश्की या बहुकोश्की होते हैं प्रतेक कोशिका का निर्मार पहले से उपस्थित कोशिका से होता है ठीक है और प्रतेक जीव की उत्पत्ति ठीक है ठार्ड टर्मिन का क्या था कि प्रतेक जीव की उत्पत्ति कोशिका से ही हुई है कोशिका से ही हुई है जब प्रतेक जीव की उत्पत्ती कोशिका से ही हुई है तो क्या होगा कोशिका आधार भूत सनरचनात्म किकाई हुई न जब ये क्या कर रही है एक सभी जीवों को एक बेश प्रदान कर रही है क्यूंकि कोसिका से ही सभी जीवों की उत्पत्ती हो रही है ठीक है तो इसलिए कोसिका को क्या कहा गया है आधार भूत सनरचनात्मक इकाई एक तर्म आपका क्लियर हुआ अभी क्रियात्मक इकाई की बारे में बचा हुआ है ठीक तो पहले कोशकी सिद्धान देखते हैं कोशका का सिद्धान ते 1849 में स्लाइडेन वह स्वान नामक साइंटिस्टों के दोरा वग्यानिकों के दोरा दिया गया था ठीक है जिन में से जो स्लाइडेन थे वो बॉटनिस्ट थे मींस बनसपती विग्यानी थे ये बेड़ क पादों का अधियन करने वाले थे स्वान जो थे वह जू लौजिस्ट थे मींस जिव जंतुओं का अधियन करने वाले थे इन दोनों लोगों ने स्टरी करने की बाद जो टियरी दी उससे कुछ से डिलेटेड टर्मस आपके साامने आए प्रतेट जीव कि उत्पत्ति कोशिका से ही हुई है जो भी जितने भी जिऊ उत्पन हो रहे हैं वो किससे हो रहे हैं तरह दो Dire in THE काइसे हो रहे हैं कांटीनू पढ़ते चलीängen आगे पता चल जाएगा ठीक हैं इतनी बाते हैं अब देखिए जब समान सिल एक ही तरह की सिल एक दूसरे से जुड़ती है तो वो क्या करेंगी टीश्यू का उतक का निर्मार करती है जैसे मान लिजे चार तरह की सिल पाई जा रही है ठीक है ये चार तरह की सिल पाई जा रही है ठीक है ये चार तरह की सेल हैं ये चार तरह की कोशिकाएं हैं ठीक है चार तरह की कोशिकाएं हैं अब जब इस तरह की इस तरह की एक ही जैसी धेर सारी सेल एक दूसरे से जुडेंगी ठीक है इस तरह की धेर सारी सेल एक दूसरे से क्या होंगी जुडेंगी ठीक तो ये क्या बना लेंगी ये बना लेंगी टीश्यू उतक ठीक है ये क्या बना लेंगी टीश्यू बना लेंगी उतक बना लेंगी ठीक है तो आप जानते रहें कि जब समान प्रकार के सेल एक दूसरे से जुड़ते हैं तो वो किसका निर्मार करते हैं टीश्यू का निर्मार करते हैं उत ठीक है अब जैसे उतक हो गए ये अब ऐसे ही उतक ठीक है ऐसे ही धेर सारे उतक क्या होंगे एक दूसरे से जुड़ेंगे जब समान प्रकार के उतक क्या होते हैं एक दूसरे से जुड़ते हैं ठीक है अब ये चारों उतक एक दूसरे से जुड़ेंगे तो वो क्या बना दे बनाते हैं अंग बनाते हैं आरगन बनाते हैं जो की स्पेस्फिक फंक्शन्स को परफार्म करता है जैसे मान लीजे ये हैंड बना रहा है ठीक है ये लेग बना रहा है ठीक है ये माउथ बना रहा है ठीक है और ये जो है वो फिंगर बना रहा है ठीक है ये चार सेल हैं ये च होते हैं तो सभी औरगन क्या करेंगे एक इस प्रकार के कारियों को करते हैं जैसे यह हाथ है हाथ हमारे पास भी है आपके पास भी है है ना सभी के पास है लेकिन यह हाथ का जो काम है वो क्या है सब में देखिए सेम है क्यों क्योंकि यह सेम टाइप के सेल से मिलके बना हुआ बस इनका जो number होगा वो क्या होगा difference होगा जैसे आपका हाथ छोटा है तो आप में जो number आप cell है वो कम होगे जिसका हाथ बड़ा होगा उसमें जो number आप मतलब cellों की संख्या जो है वो जादा होगी लेकिन cell जो होंगे वो क्या होगे सेम टाइप के होंगे एक ही जैसे होंगे ठीक है तो जब सेल समान प्रकार के सेल एक दूसरे से जुड़ते हैं तो वो टीशू बनाते हैं उतक बनाते हैं और जब समान प्रकार के उतक एक दूसरे से जुड़ते हैं तब वो औरगन बनाते हैं अंग बनाते हैं और वो औरगन क्या करता है specific functions को perform करता है मतलब प्रतेक आरगन अलग-अलग कारियों को करता है ठीक है जैसे हाथ का काम लिखना है खाना है न कोई काम करना है तो यह सब आप हाथ से ही करेंगे ठीक है इसके बाद इसके बाद पैर का काम चलना है दौरना है न तो सभी के पैर का काम चलना ही है, सभी के पैर का काम चलना ही है, क्योंकि वो same type के cell से मिलके बना हुआ है, और प्रतेक cell का अपना specific function होता है, प्रतेक tissue का अपना specific function होता है, ठीक है, tissue is a group of cell which perform specific type of function, tissue क्या है, कि वो जो है, वो cell का समू है, कोसिकाओं का समू है, जो कि अलग प्रकार के, means specific विशेश प्रकार के कारियों को करता है, ठीक है, tissue धेर सारे कोसिकाओं से मिलके बना हुआ है, समान प्रकार की कोसिकाओं से मिलके बना हुआ है, और वो क्या करता है कि specific विशेश प्रका कारियों को करता है ठीक है इतनी बाते ठीक है अब हम लोग देखेंगे कोशिका में पाए जाने वाले केंद्रक के आधार पर कोशिका की प्रकार ठीक है तो आप लिखेंगे केंद्रक केंद्रक के आधार पर कोशिका केंद्रक के आधार पर कोशिका तो आप यहां लिखेंगे दो प्रकार की होती है कैसी होती है दो प्रकार की होती है और तुरंत दो कॉलम बना लेंगे ठीक है दोनों प्रकार को अलग अलग बताते हैं पहले को बोलते हैं प्रोकेरियोटिक कोसिका ठीक है और दूसरे को बोलते हैं यूकेरियोटिक कोसिका ठीक है तो केंद्रक के कोसिका में पाए जाने वाले केंद्रक के आधार पे कोसिका को दो भागों में विभाजित किया गया है पहले को हम बोलते हैं prokaryotic को सिखा और दूसरे को हम बोलते हैं eukaryotic को सिखा ठीक है तो अब इन दोनों के अलग-अलग characteristics को हम लोग study करेंगे तो लिखेगा वे को सिखाएं जिनमें केंद्रक कला वो केंद्रिका केंद्रक कला केंद्रक वो केंद्रिका का अभाव रहता है का अभाव रहता है ठीक है कैसी होती है eukaryotic को सिखाएं होती है ठीक है दूसरा point इसमें लिखेंगे सूविक्सित सूविक्सित को सिकांगो का अभाव रहता है जो को सिकांग रहते हैं जो mitochondria हो गया endoplasmic reticulum हो गया chloroplast हो गया plastics हो गया और galgy bodies हो गया ठीक है यह सबी जो होते हैं वो well developed नहीं होते हैं तो सूविक्सित को सिकांगो का अभाव होता है ठीक है next point आप लिखेंगे 70s 70s प्रकार का ribosome होता है ठीक है 70s प्रकार का ribosome होता है ठीक है उसके बाद last point लिखेंगे जो केंद्रक केंद्रक पदार्थ मतलब केंद्रक पदार्थ का मतलब जो केंद्रक में उपस्तित पदार्थ होते हैं जैसे केंद्रक द्रब हो गया गुर्सुत्र हो गया जीन हो गया ये कोसिका द्रब में बिखरे रहते हैं ठीक है ये कोशिका द्रब में बिखरे रहते हैं ये बात किसकी हो गई प्रोकारियाटिक कोशिकाओं की ठीक है एक पॉइंट और लिखेगा क्या कि गुड़ सुत्र में हिस्टोन प्रोटीन का अभाव रहता है ठीक है अब ये प्रोकारियाटिक कोशिकाओं जो है वो किन में पाई जाती है तो एक्जामपर आप उदाहरर जो है वो इधर देख लिजे दिखाई दे रहा है नीचे आपको दिखाई नहीं देगा उसके अलमा प्लु गृण सेवाल इन सभी में प्रो करियाटिक कोसिकाएं पाई जाती है जिनमें केंध्रक कला, केंध्रक वकेंध्रिका का अभाव रहता है सू विक्सित कोशिकांग का अभा होता है, 70S टाइप का राइबोसोम पाया जाता है, केंद्रक पदास को इसका पदब में विखरे रहते हैं, बुड़सूत्र में हिस्टोन प्रोटीन का अभा हो रहता है, ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं, यू कैरियोटिक सेल को, आप इनमें लिख लेंगे कि इनमें पूड़ विक्सित होती है, इनमें पूड़ विक्सित होती है, कौन, यही, केंद्रक, कला, केंद्रक और केंद्रिका, ठीक है, केंद्रक कला, केंद्रक वा केंद्रिका, इनमें क्या होती है, पूड़ विक्सित होती है, और 70S वा 80S, प प्रकार के राइबो सोम होते हैं ठीक है इनमें सिर्फ 70S प्रकार का था और इनमें दोनों प्रकार के हैं ठीक है केंद्रक पदार्थ केंद्रक द्रब्य में होते हैं यहां कोशिका द्रब्य में विखरे थे लेकिन यहां पे जो केंद्रक पदार्थ ठीक है केंद्रक पदार् पे गुड़ सुत्र, डियन्ने, आर्यन्ने, ये सभी कहां होते हैं, केंद्रक द्रव्य में होते हैं, ठीक है, उसके बाद, नेक्स्ट पॉइंट देखेगा, कोसि कांग, लिखेगा, कोसि कांग, पूड़ विक्सित होते हैं, ठीक है, जो माइट्रकांडिया, इंडोफ्लाजमिक रेटिकुलम, जितने भी कोसि कांग, साइटोफ्लाजमिक पाय जाते हैं, वो सभी इनमें वेल डेबलप्ड होते हैं, ठीक है, एक से अधी गुड़ सुत्र होते हैं, डियन्ने जो होता है, वो प्रोटीन से जुड़ा होत है, इसके अलावा, इनके गुड़ सुत्र में हिस्टोन प्रोटीन का अभाव था, और यहां पे गुड़ सुत्र में हिस्टोन प्रोटीन, गुड़ सुत्र में हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, गुड़ सुत्र में हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है, एक्ज यू जन्तु है और मानव इन सभी में यू कैरियाटिक कोशिकाएं पाय जाती है ठीक है एक बार दोनों को देखिएगा प्रोकैरियाटिक कोशिकाओं में केंद्रक कला केंद्रक्व केंद्रिका का अभाव रहता है इसमें केंद्रक कला केंद्रक्व केंद्रिका पूर्ड वि केंद्रक पदार्थ कोसिका द्रबे में बिखरे रहते हैं, केंद्रक पदार्थ केंद्रक द्रबे में होते हैं, गुर्षूत्र में हिस्टोन प्रोटीन का अभाव रहता है, गुर्षूत्र में हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है, इसका एक्जामपल बैक्टेरिया वाइरस वो ब्लू ग्रीन एलगी और इसका एक्जामपल जितने सहवाल जितने जिवजनतु और जो पेड़ पौधे हैं वो सबी हैं ठीक है यह थी डिटेल्स किसकी प्रो कैरियार्स और यू कैरियार्स की बाकी next कोसिका की संदश्चना और प्रतेक संदश्चना के कार्यों के बारे म हम लोग कल के क्लास में डिसकस करेंगे थैंक यू एब्रिवन